तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2004 में आई मूवी रेनकोट को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.6 आउट ऑफ 10, जो कि मूवी के हिसाब से सही ही है। इस मूवी की कहानी आपको शायद स्लो लग सकती है, लेकिन मूवी काफी ज्यादा अच्छी है, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और अगर आप मेरे थोड़ा और करीब आना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम मनोज नाम के लड़के को देखते हैं, जिसे सब Manu कहकर पुकारते थे, जो कि कुछ काम के लिए अपने गांव से कोलकाता जा रहा था। Manu जब जाने लग जाता है तो उसकी माँ उससे कहती है कि कुछ भी हो जाए लेकिन तुम उस जगह पर मत जाना। Manu अपनी माँ की बात सुनता है और बिना कुछ बोले चला जाता है, लेकिन यहाँ हमें पता नहीं चलता कि माँ उससे कहाँ जाने से मना कर रही थी। Manu कोलकाता में अपने दोस्त आलोक के घर पहुंच जाता है, जो कि उसका कॉलेज फ्रेंड था। यहाँ हमें पता चलता है कि Manu पहले एक फैक्ट्री में काम करता था जो कि बंद हो गई, तो वो अब बेरोजगार हो चुका है। तो अब वो अपना बिजनेस करना चाहता है जिसके लिए पैसे चाहिए, इसीलिए वो कोलकाता आया था ताकि अपने पुराने दोस्तों से उधार ले सके। Manu की अपने दोस्तों से ज्यादा बातचीत नहीं थी, लेकिन आलोक सबके कांटेक्ट में था तो उसने सबको फोन लगा डाला था और एक चिट्ठी भी लिख दी थी जिसमें Manu की सारी मजबूरियां और पैसों की जरूरत लिखी हुई थी। Manu को काफी ज्यादा शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि अब उसे अपने दोस्तों से पैसे मांगने पड़ रहे हैं जिनसे वो सालों से मिला भी नहीं है। तो वो सोचता है कि वो चिट्ठी भिजवाने के बजाय खुद मिलकर उनसे मदद मांगेगा। आलोक की एक बीवी भी थी जिसका नाम शीला होता है। तो आलोक और शीला में Manu से जुड़ी हुई बातें चल रही होती हैं क्योंकि वो दोनों ही उसका दर्द समझ पा रहे थे। Manu काफी देर से बाथरूम में ही था तो शीला उसे बुलाने के लिए जाती है तो उसे सुनाई पड़ता है कि Manu बाथरूम के अंदर रो रहा है। Manu के हालात इतने ज्यादा खराब थे कि वो खुद के हालातों पर रो रहा था, लेकिन तब शीला बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। Manu अब नाश्ता करने के लिए आ जाता है तो आलोक और उनमें बातें चलने लग जाती हैं। तो यहाँ पता चलता है कि आलोक एक टीवी सीरियल प्रोडक्शन में काम करता है। बातचीत के दौरान Manu आलोक को एक पर्चा दिखाता है जिसमें कि एक एड्रेस लिखा हुआ था। आलोक उस एड्रेस को देखते ही उस पर भड़क जाता है और कहने लगता है कि तुम उससे जाकर नहीं मिलोगे जिसने तुम्हें लात मारकर किसी और से ही शादी कर ली। शीला आलोक को शांत कराने लग जाती है और कहती है कि अगर वो अपने प्यार से मिलना चाहता है तो उसमें गलत क्या है। आलोक कहता है कि Manu हमेशा से ही उससे प्यार करता था, लेकिन फिर उसकी माँ ने एक अमीर परिवार देखकर शादी करा डाली क्योंकि तब इसके पास कुछ भी नहीं था, और अगर वो इतनी ही अच्छी थी तो अब जब इसको पैसों की जरूरत है तो मिलने जाए तो उससे ही पैसे मांग लेना। ये सब बातें चली रही थी कि तभी बाहर बारिश शुरू हो जाती है तो शीला Manu को रेनकोट देने को कहती है ताकि वो बाहर तेज बारिश में भीग ना जाए। शीला अपना मोबाइल फोन भी दे देती है क्योंकि Manu शहर में नया था तो जेब में मोबाइल होना उसके लिए सही ही था।
अब मन्नू अपने दोस्तों से जाकर मिलता है और अपनी समस्याएं बताकर उनसे पैसों की मांग करता है, जिससे कि उसे दो तीन दोस्तों से पैसे मिल भी जाते हैं। फिर उसके बाद मन्नू एक घर पहुंच जाता है और उस घर की घंटी बजाने लग जाता है। कहानी यहाँ से फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ हम देखते हैं कि मन्नू एक घर का दरवाजा खटखटा रहा होता है, लेकिन कोई भी दरवाजा नहीं खोल रहा होता। तभी मन्नू दीवार चढ़कर अंदर जाने लगता है तो गेट खोलकर एक लड़की बाहर आती है जिसका नाम निर्जा होता है, जिसे सब नीरू कहकर पुकारते थे। यहाँ हमें पता चलता है कि मन्नू और नीरू एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन कुछ कारण की वजह से नीरू की शादी हो गई और तब इन दोनों का प्यार का बंधन टूट गया। अब इतने सालों बाद मन्नू नीरू से मिलने के लिए आया था, क्योंकि उसे पता था कि वो उसी शहर में रहती है और एक समय वो उसका प्यार भी थी, तो वो बस उसका हाल चाल लेना चाहता था। काफी देर इंतजार करने के बाद आखिरकार नीरू दरवाजा खोल ही देती है और तब मन्नू घर के अंदर जाता है। घर में हर जगह पुरानी कुर्सी, टेबल और लकड़ी का सामान फैला हुआ था और घर में बिजली भी नहीं आ रही थी, तो मन्नू सबसे पहले इन्हीं सब के बारे में पूछता है। नीरू बताती है कि लकड़ी का सामान सब एंटीक पीस है, इसीलिए मेरे पति इन्हें फेंकने से मना करते हैं और बारिश की वजह से शायद एक फेस उड़ गया है, इसीलिए लाइट नहीं आ रही। घर की सारी खिड़कियां बंद थीं, तो मन्नू खिड़कियों को खोलने के लिए कहता है, लेकिन नीरू खोलने से मना कर देती है, ये कहकर कि बारिश का पानी अंदर आ जाएगा। नीरू चाय बनाने को कहती है और ये भी बताती है कि उसे खुद ही चाय बनानी पड़ेगी, क्योंकि घर के दोनों नौकर दोपहर होते ही पत्ते खेलने निकल जाते हैं। लाइट न होने की वजह से कुछ भी ठीक से नहीं दिख रहा था, तो मन्नू उजाला करने के लिए कहता है ताकि वो नीरू का चेहरा देख सके, जिसे उसने इतने सालों से नहीं देखा था। नीरू एक मोमबत्ती जलाकर ले आती है और उसके पास आकर कहती है कि मेरे चेहरे पर कोई दाग नहीं, कोई धब्बा नहीं, इससे तुम समझ ही सकते हो कि मेरे पति मुझसे बहुत प्यार करते हैं। Manu अब उसके पति के बारे में पूछता है तो नीरू बताती है कि वो घर पर नहीं रहते बल्कि विदेश में ट्रैवल किया करते हैं, क्योंकि उनका काम ही कुछ ऐसा है कि वो एक देश से दूसरे देश जाते रहते हैं। Manu कहता है कि तुम्हें भी उनके साथ जाना चाहिए और तुम्हारा घूमना भी हो जाया करेगा। नीरू कहती है कि मुझे नहीं जाना, मुझे प्लेन में जाने से डर लगता है, कहीं उसके बाथरूम में ही बंद हो गई तो क्या होगा। Manu ये बात सुनकर नीरू पर हंसने लग जाता है और कहता है कि तुम अब भी वैसे ही हो, बिल्कुल भी नहीं बदली। उन दोनों में बातचीत चल ही रही होती है कि तभी घर की घंटी बजती है। Manu गेट खोलने के लिए जाने लगता है तो नीरू उसे ऐसा करने के लिए मना कर देती है और कहती है कि वैसे तो मेरे पति बहुत अच्छे हैं, लेकिन उन्हें नहीं पसंद कि मैं किसी और मर्द के साथ उठूं बैठूं, तो जो बाहर आया है वो मेरे पति के ऑफिस से ही है, तो अगर उसने तुम्हें देख लिया तो मेरे पति तक बात पहुंच जाएगी। बार बार घंटी बज रही होती है तो Manu कहता है कि बाहर कोई बारिश में भीग रहा होगा और इतना कहकर गेट खोलने के लिए जाने लगता है। तभी नीरू रोने लग जाती है और कहती है कि तुम्हें तो फर्क ही नहीं पड़ता कि मेरे साथ क्या होगा, क्योंकि तुम तो मेरा घर ही बर्बाद करने आए हो ना। कोई मुझे मारे पीटे बाथरूम में बंद कर दे, तुम तो बचाने के लिए नहीं आने वाले, तो जाओ गेट खोल दो जाकर। ये सब सुनने के बाद Manu गेट खोलने के लिए नहीं जाता और नीरू के पास आकर कहता है कि मैं तुम्हारा घर बर्बाद करने नहीं आया, मैं तो बस तुमसे मिलने आया हूँ।
अब हम देखते हैं कि नीरू Manu के लिए चाय बनाकर लाती है तो कहती है कि अच्छा हुआ तुम मुझसे मिलने आ गए और आगे भी ऐसे ही मिलने आते रहना, इससे मुझे मेरे घर की खबर भी मिल जाया करेगी। Manu कहता है कि तुम्हारी खबर भी तो नहीं मिल पाती हम लोगों को, तुम यहाँ इतने आराम से अमीरों की तरह रह रही हो, लेकिन फिर भी कभी टाइम निकाल कर गाँव घूम जाओ तो अच्छा रहेगा। नीरू थोड़ा स्टाइल मारकर कहती है कि मैं वहाँ नहीं रह पाऊंगी क्योंकि वहाँ ना तो टीवी है, ना फ्रिज है और ना ही एसी है। Manu कहता है कि अब टीवी तो गाँव में भी सबके यहाँ है, तो अब हमारे गांव और तुम्हारे कोलकाता में ज्यादा फर्क नहीं रह गया है। कहानी यहाँ से फ्लैशबैक में जाती है जहाँ हम देखते हैं कि गांव में दिवाली का त्योहार मनाया जा रहा होता है, लेकिन Manu तेज बुखार के साथ बिस्तर पर लेटा पड़ा होता है। तेज बुखार में भी Manu का प्यार करने का जोश कम नहीं हुआ था, तो वो नीरू का हाथ पकड़ के अपने पास घसीटने लग जाता है। तभी नीरू कहती है कि उसकी शादी तय हो गई है और इस बार अपने घर वालों को रोक नहीं पाई। कहानी अब वर्तमान में आती है जहां हम देखते हैं कि नीरू Manu से पूछती है कि वो यहाँ कोलकाता क्या करने आया था। अब नीरू तो एकदम अमीरों की जिंदगी जी रही थी, तो उसके सामने वो अपनी वो जिंदगी तो नहीं दिखा सकता था जो उसकी असलियत थी, नहीं तो उसके सामने उसकी बेइज्जती हो जाती और नीरू यही सोचती कि अब भी वो वहीं का वहीं है। इसीलिए वो झूठ बोल देता है कि उसकी एक टीवी सीरियल प्रोडक्शन कंपनी है जिसमें कि सीरियल्स बनाए जाते हैं। Manu के दोस्त आलोक ने जो उसे अपने काम के बारे में बताया था उसी को Manu अपना काम बता देता है। नीरू उसके घर के बारे में पूछती है तो Manu कहता है कि अब वो झोपड़ी वाला घर नहीं रहा बल्कि एक बिल्डिंग बन गई है जिसमें से दो फ्लोर हमारे हैं, एक फ्लोर में माँ रहती है और एक फ्लोर में मैं रहता हूँ। असलियत ये थी कि ऐसा कुछ भी नहीं था, बल्कि आज भी Manu और उसकी माँ उसी गांव वाले घर में ही रहते थे। नीरू उससे पूछती है कि तुमने शादी कर ली या नहीं, तो Manu बताता है कि अभी शादी नहीं हुई है, लेकिन माँ ने लड़की देख रखी है जिससे मेरी जल्द ही शादी होने वाली है और हम लोग दूसरे फ्लोर पर सेटल हो जाएंगे। कहानी फिर से फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि नीरू बता रही होती है कि जिससे मेरी शादी हो रही है वो लड़का बहुत अच्छा है और छह फीट की हाइट है और नौकरी भी अच्छी है, तो मैं शादी के लिए कैसे मना कर दूं। Manu उससे कहता है कि तुम्हें शादी के लिए मना करना ही होगा, तो नीरू कहती है कि हर माँ बाप तो यही चाहते हैं कि उनकी बेटी सेटल हो जाए और उसे कंपनी एक कार भी दे रही है और उसने मुझे ये अंगूठी भी दी है जो कि शायद तुम मुझे कभी ना दे पाते। Manu उसका हाथ पकड़ के कहने लगता है कि मैं वो सब कुछ दूंगा जो तुम्हें चाहिए, मैं गाड़ी भी लोन पर खरीद लूंगा, बस तुम शादी के लिए ना कर दो। कहानी अब प्रेजेंट में आ जाती है जहां हम देखते हैं कि Manu का फोन बज रहा होता है। Manu कॉल उठाता है तो शीला का कॉल होता है जो कि उसने उसका हाल चाल लेने के लिए फोन किया था। तो Manu नीरू को दिखाने के लिए एकदम अच्छे से मुस्कुराते हुए बात करने लग जाता है जैसे कि वो किसी अपने करीबी से बात कर रहा हो।
Manu की बातें सुनकर नीरू के मन में इच्छा जाग ही जाती है ये जानने की कि वो किससे बात कर रहा था। तो Manu बताता है कि वो मेरी सेक्रेटरी है जिससे मैं बात कर रहा था। Manu ये भी बताता है कि ये फोन उसके पास ही रहता है और जब भी वो कोलकाता आता है तो यूज करता है। नीरू को थोड़ा सा जलन सी होने लग जाती है तो वो कहती है कि उससे थोड़ा दूर ही रहना, ऐसी लड़कियां बहुत अच्छी नहीं होती। तभी नीरू को याद आता है कि वो इतनी देर से यहाँ आया है लेकिन खाना खाने को तो पूछा ही नहीं, तो वो खाना खाने के लिए पूछती है। तो Manu अपने आप को अमीर दिखाने के लिए कहने लगता है कि वो डाइटिंग पे है इसलिए कुछ भी नहीं खाएगा। नीरू कहती है कि तुम पहली बार घर आए हो तो ऐसे जाने तो नहीं दे सकती। नीरू के जिद करने पर Manu उससे पूछता है कि घर में खाने को क्या है, तो नीरू कहती है कि आज तो खिचड़ी बनाई है क्योंकि मेरे डाइटिशियन ने कहा है कि फ्राइडे को खिचड़ी ही खानी है। Manu कहता है कि मुझे भी वही दे दो, तो नीरू कहती है कि सिर्फ वही खिलाकर तो नहीं भेजने वाली, तो मुझे बाहर जाना होगा लाने के लिए क्योंकि मेरे दोनों नौकर तो अब तक लौट कर नहीं आए हैं। बाहर अब भी तेज बारिश हो रही थी इसलिए नीरू Manu का रेनकोट पहनकर चली जाती है। नीरू के जाने के बाद Manu घर की सारी खिड़कियां खोलने लग जाता है ताकि बाहर की ताजी हवा अंदर आ सके। अब Manu आराम से बैठकर धूम्रपान कर रहा होता है, तभी खिड़की के बाहर एक आदमी Manu को बुलाता है। आदमी कहता है कि उसे बहुत जोर से सुसु आई है और आसपास कोई पब्लिक टॉयलेट भी नहीं है, इसीलिए आप घर का दरवाजा खोल दीजिए तो मैं आपका बाथरूम यूज कर लूंगा। Manu तो खुद ही दूसरे के घर आया हुआ था तो वो थोड़ा सा हिचकिचा रहा था ऐसा करने के लिए, लेकिन आदमी के बार बार कहने पर वो दरवाजा खोल ही देता है। आदमी बाथरूम करके आ जाता है तो Manu उसे घर से बाहर जाने के लिए कहता है, तो आदमी कहता है कि मैं ऐसे कैसे चला जाऊं, आज अंदर आने मिला है तो फैसला करके ही जाऊंगा, इसलिए पहले मैडम को आ जाने दो। आदमी बताता है कि मैं बहुत देर से बाहर खड़ा हूं और कई बार घंटी भी बजाई, लेकिन मुझे पता था कि कोई भी नहीं खोलेगा और हर रोज मैं यहाँ आता हूँ लेकिन मैं अपने ही घर में और अपने ही बाथरूम में नहीं जा पाता। उस वक्त जो घंटी बजने की आवाज सुनाई दे रही थी वो यही आदमी बजा रहा था और उसकी बातों से Manu को ये लगता है कि वो नीरू का पति है। आदमी ये क्लियर करता है कि वो उसका पति नहीं बल्कि इस घर का मकान मालिक है और कहता है कि आपको ये कमरा उसने कितने में देने का फैसला किया है। Manu कहता है कि वो ये कमरा किराए पर क्यों देंगे जबकि उनका परिवार पहले से ही अमीर है। मकान मालिक बताता है कि जो फर्नीचर आप देख रहे हैं वो सब शूटिंग का सामान है और उन्होंने ये कमरा किराए पर दे रखा है, तो यहाँ ऐसे ही फर्नीचर जमा रहता है। नीरू ने तो Manu को ये बताया था कि ये सब एंटीक सामान है जो कि उनका अपना है, लेकिन मकान मालिक तो कुछ और ही बता रहा था जिससे कि वो काफी कंफ्यूज हो जाता है। मकान मालिक बताता है कि नीरू का पति एक नंबर का फ्रॉड है, उसने मुझे एक कंपनी का लेटर दिया था जिसमें कि किराए पर मकान देने को लिखा था, तो मैंने मकान दे दिया, लेकिन जब उसकी जांच कराई तो पता चला कि लेटर एकदम फर्जी है। उसका पति जिस भी कंपनी में काम करता है उसमें घोटाला ही करता है, इसीलिए अब उसके पास कोई भी नौकरी नहीं है और वो अब शराब पीकर बाहर भटकता रहता है और पति पत्नी दोनों ही कर्जे में डूबे हुए हैं। नीरू ने जितना कुछ भी Manu को बताया था वो सब झूठ बताया था।
वो बिल्कुल भी अमीर नहीं थी, बल्कि खाना खाने के भी लाले पड़े हुए थे और उसका पति एक नंबर का फ्रॉड आदमी था, जिसकी वजह से नीरू की भी जिंदगी बर्बाद हो चुकी थी और कर्ज के चक्कर में घर में ही छुपकर रहती थी और ऐसे ही तकलीफों से उसकी जिंदगी गुजर रही थी। नीरू ने दस महीने से घर का किराया नहीं भरा था और मकान मालिक रोज चक्कर काटता था और घंटी बजाता था, लेकिन नीरू दरवाजा नहीं खोलती थी। लेकिन आज उसे अंदर आने का मौका मिल ही गया था। मकान मालिक ये सब Manu को बताता है और ये भी बताता है कि दो दिन बाद कोर्ट से ऑर्डर आ जाएगा तो पुलिस मकान खाली कराने आ ही जाएगी, तो फिर उसके बाद दोनों ही रोड पर आ जाएंगे। नीरू एक समय पर Manu का प्यार थी और कहीं ना कहीं Manu के दिल में नीरू के लिए अब भी उतना ही प्यार और केयरिंग थी, इसीलिए वो खुद ही किराया चुकता करने की बात कहता है। Manu सुबह जिन दोस्तों से मिलने गया था उन्होंने पैसे दिए थे, तो वही पैसे वो मकान मालिक को दे देता है, लेकिन उसके पास इतने ही पैसे थे कि बस तीन महीने का किराया ही चुकता हो पाता है। लेकिन मकान मालिक इतना भी बुरा नहीं था, तो वो इतने पैसे लेकर थोड़ा शांत होने के लिए मान जाता है। जब नीरू की शादी होने वाली थी तो Manu और नीरू के बीच बातचीत हुई थी, जिसमें कि नीरू बताती है कि वो ये शादी सिक्योरिटी के लिए कर रही है और माँ बाप भी खुश हो जाएंगे। Manu कहता है कि इसका मतलब तुम इस शादी से खुश नहीं हो, तो नीरू कहती है कि तुम अगर यही सुनना चाहोगे कि मैं खुश नहीं, तो जब कभी दोबारा मिलेंगे तो मैं ऐसा बना बना कर बोलूंगी और एक्टिंग करूंगी कि तुम समझ ही नहीं पाओगे कि मैं खुश नहीं हूँ। Manu अब उस दरवाजे को खोलकर देखता है जहाँ से नीरू चाय बनाकर और मोमबत्ती जलाकर लाई थी, तो पाता है कि उस एक कमरे में ही वहाँ सब कुछ था। कमरा पूरा सीलन से भरा हुआ था और हर जगह मकड़ी के जाले लगे हुए थे और कीड़े मकोड़ों ने कब्जा कर रखा था और वहीं पर लेटने की भी व्यवस्था थी और बाकी सब करने की व्यवस्था भी उसी कमरे में थी। नीरू बद से बदतर हालातों में रह रही थी और शादी के पहले जो भी उसने सोचकर शादी करी थी उसका उल्टा ही सब नजर आ रहा था। लेकिन उसने Manu के आगे कुछ भी आने नहीं दिया था, क्योंकि उसने तो यही बोलकर शादी करी थी कि लड़का काफी अमीर है और उसकी जिंदगी सिक्योर हो जाएगी। लेकिन इतने सालों बाद हालात तो कुछ और ही थे। Manu सोचता है कि वो उसके सामने कुछ भी नहीं कहेगा और ऐसे बर्ताव करेगा जैसे उसे कुछ भी नहीं पता, क्योंकि ये सब बोलकर वो नीरू को शर्मिंदा नहीं करना चाहता था। Manu एक कागज लेता है और उसमें लिखता है कि माना कि मेरी और तुम्हारी शादी नहीं हो पाई, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम्हें कोई तकलीफ हो और मुझे बता ना सको। मैंने तीन महीने का किराया भर दिया है और अब मकान मालिक तुम्हें परेशान नहीं करेगा और आगे कोई भी दिक्कत हुई तो बेझिझक मुझसे कह देना। ये हमारी किस्मत ही है जो हमारी शादी नहीं हो पाई, वरना तुम्हारी सारी जिम्मेदारी मेरी होती। Manu ये लेटर लिखकर उसे चद्दर के नीचे छुपा देता है ताकि जब भी नीरू चद्दर हटाए तो उसे पढ़ ले, क्योंकि वो सामने से सब कुछ कहकर उस पर एहसान जताने वाली फीलिंग को पैदा नहीं करना चाहता था। नीरू अब बाहर से वापस आ जाती है और Manu को खाने के लिए गरम गरम पूड़ी सब्जी लाई होती है। नीरू उसे खाना खिलाने लग जाती है और कहती है कि मेरे पति तो मुझे किचन में जाने ही नहीं देते और कहते हैं कि तुम्हें ही खाना बनाना है तो नौकरों की क्या जरूरत है।
Manu भी तो अपनी जिंदगी के बारे में सब झूठ ही बता रहा था और ऐसा जता रहा था कि अब वो बहुत अमीर बन गया है, ताकि नीरू को ना लगे कि उसने जो फैसला लिया था शादी करने का वो सही था, और ये भी ना लगे कि वो अब भी वहीं का वहीं है जहां सालों पहले था। दोनों ही लोग अपनी तकलीफों को छुपाकर चेहरे पर मुस्कान बनाए रखकर झूठ का सहारा लेकर एक दूसरे से बात किए जा रहे थे। बस ये अलग बात थी कि Manu सब जानकर भी नीरू के झूठ को सच मान रहा था। नीरू बताती है कि वो दो दिन बाद एक बड़े से फ्लैट में शिफ्ट हो रही है जहां पर सब कुछ है, लेकिन अभी उसे एड्रेस नहीं पता। Manu कहता है कि तब मैं तुमसे कांटेक्ट कैसे करूंगा। नीरू कहती है कि तुम अपना नंबर दे दो तो मैं तुम्हें फोन कर दूंगी। अब Manu का खुद का फोन तो था नहीं, तो उसे नंबर भी नहीं पता था, तो वो बहाने मार देता है कि उसे नंबर याद नहीं क्योंकि फोन उसकी सेक्रेटरी के पास रहता है, लेकिन कहता है कि वो कैसे भी उसे ढूंढ ही लेगा। अब हम देखते हैं कि Manu आलोक के घर वापस आ जाता है। तभी शीला उसके पास आती है और उसे कुछ देती है जो कि उसी रेनकोट के जेब से निकला था जो Manu पहनकर गया था। Manu जब उस कागज को खोलकर देखता है तो उसमें से सोने की चूड़ियां और गले में पहनने का माला निकलकर सामने आता है। कागज में नीरू ने लिखा हुआ था कि ये ऊपर वाले की ही मर्जी थी कि तुम रेनकोट लेकर आए, जिसे मैंने पहना, और तब उसकी जेब में से एक चिट्ठी निकली। तुम्हें इतने रुपयों की जरूरत थी लेकिन एक बार भी नहीं बताया। मेरे पति लॉकर की चाबी अपने साथ लेकर गए हैं, इसलिए मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं, लेकिन ये गहने दे रही हूँ तो उम्मीद है कि इससे तुम्हारी जरूरत पूरी हो जाएगी। हम देखते हैं कि एक रिक्शा वाला नीरू के घर पर फर्नीचर लेकर आता है, क्योंकि हर रात ऐसे ही शूटिंग का सामान आता था और अगली सुबह चला जाता था। और इसी अधूरी कहानी के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये जो मूवी है वो ये बताती है कि असली प्यार वो नहीं होता कि जब हम किसी से अलग हो जाएं तो प्यार भी खत्म हो जाए, बल्कि प्यार वो है जो अलग हो भी जाए तो भी मुसीबत आने पर एक दूसरे का साथ दें और जरूरत पड़ने पर काम आए। Manu और नीरू दोनों ही एक दूसरे से प्यार करते थे और चाहते थे कि उनकी शादी भी हो जाए, लेकिन Manu का करियर डामाडोल था। तो जैसा कि हम जानते हैं कि अगर लड़का कमाता नहीं है तो लड़की के घर वाले अपनी बेटी नहीं देते, और यहाँ तक कि ऐसा भी होता है कि लड़की ही शादी करने को राजी नहीं होती, फिर भले ही वो आपसे प्यार करती हो, क्योंकि सिर्फ प्यार से कभी पेट तो नहीं भरता, तो कमाई होना जरूरी है, जो कि Manu की नहीं थी। अब यहाँ पर अगर आप ये कहेंगे कि लड़की भी तो कमा सकती है, तो आपको बता दूं कि यहाँ पर दोनों ही कैरेक्टर गांव से बिलोंग करते हैं और कहानी भी तब की है जब स्मार्टफोन्स भी नहीं थे, तो तब की सोच इतनी आगे नहीं थी जितनी अब है। वैसे अब भी ऐसी सोच रखने वाले बहुत हैं कि शादी करने के बाद औरत को बस घर ही संभालना चाहिए। तो बदलाव तो हुए हैं, लेकिन उस बदलाव को पूरी तरह से होना बाकी है। दोनों ही बिहार के एक छोटे से गांव से बिलोंग करते थे, तो जिस तरह की मानसिकता होती है कि परिवार की लड़की की शादी जल्दी और अच्छे घर में हो जाए, तो वैसे ही नीरू के माँ बाप ने नीरू की शादी करा दी थी।
नीरू अपने माँ बाप को मना भी नहीं कर पाई क्योंकि उसके पास कोई वजह थी ही नहीं कि उनको भरोसा दिला पाए कि Manu से ही शादी करना सही रहेगा। तो मजबूरियां और परिवार के प्रेशर की वजह से उनकी शादी नहीं हो पाती और दोनों लोग अलग हो जाते हैं। लेकिन इतने साल बीतने के बाद भी Manu Neeru को नहीं भूल पाया था और उसके दिल में नीरू के लिए उतनी ही जगह थी जितनी पहले थी। जब हमें कोई छोड़ता है तो हमें ये जानने की इच्छा बहुत होती है कि अब वो इंसान कैसा होगा, मुझे छोड़कर पछता रहा होगा या खुश होगा। जब पता चलता है कि जिसने छोड़ा था वो तो और भी अच्छी जिंदगी गुजार रहा है, तो हम अपनी तकलीफें छुपाकर खुद को उससे भी अच्छा और बेहतर दिखाने लग जाते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि सामने वाले के दिमाग में ये आए कि उसने छोड़कर सही किया था, क्योंकि आज भी वो वैसा ही है। अब ये सिचुएशन थी Manu की, जो सेम ऐसा ही सोचकर अपने बारे में झूठ कह रहा था और खुद को दिखाने का ट्राई कर रहा था कि अब वो बदल गया है और काफी अमीर हो गया है, कि उसके पास अपना बिजनेस है, अपना घर है और सेक्रेटरी भी है। हम जब किसी को छोड़ते हैं तो दिमाग में यही रहता है कि अब जिसके साथ जा रहे हैं वो उससे बेहतर है और जिंदगी और भी बेहतर बन जाएगी। लेकिन जब जिंदगी आगे बढ़ती है तो उसका उलट ही हो जाता है और काफी पछतावा होता है कि जिसके साथ थे शायद वही सही था। लेकिन अब जो जिंदगी आ चुकी है और जो बोलकर उस इंसान को छोड़ा था उसे ये एहसास नहीं दिला सकते कि अपना फैसला गलत था। इसीलिए हम दिखावा करने लग जाते हैं कि हमारी लाइफ तो बहुत मस्त है और बहुत खुशहाल जिंदगी जी रहे हैं। ये सिचुएशन नीरू की थी, जो नहीं चाहती थी कि Manu को पता चले कि वो किन तकलीफों से गुजर रही है और उसके दिमाग में ये जरा भी ना आए कि उसका फैसला गलत था। दोनों की ही जिंदगी में तकलीफें थीं और दोनों ही नहीं चाहते थे कि उनकी असली जिंदगी एक दूसरे के सामने आए, इसीलिए दोनों ने झूठ का सहारा लिया और खुद को एक दूसरे के सामने बड़ा दिखाया। लेकिन दोनों के सामने एक दूसरे का सच बाहर आ ही जाता है, पर दोनों एक दूसरे को एहसास भी नहीं होने देते कि वो उनके बारे में जानते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं दोनों के दिलों में आज भी वही अपनापन सा था और लगाव था जो सालों पहले था। भले ही वो साथ नहीं थे, लेकिन अपनी तकलीफों को भूलकर दोनों ने ही एक दूसरे की मदद करी। इसे हम एक दूसरे के प्रति हमदर्दी भी मान सकते हैं। प्यार मतलब सिर्फ संभोग करना ही नहीं होता, और अगर आप ये मानते हैं तो माफ करिएगा, वो प्यार नहीं हवस है। किसी इंसान की केयर करना, मुसीबत में काम आना और जरूरत पड़ने पर साथ देना भी प्यार का एक हिस्सा होता है, और संभोग करना भी उसी प्यार का हिस्सा है, लेकिन सिर्फ वही प्यार नहीं है। तो अगर इंसान अलग भी हो जाते हैं और किसी और के साथ रहने लग जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी कदर नहीं कर सकते या मुसीबत में काम नहीं आ सकते। Manu नीरू की मदद तो करना चाहता था, लेकिन वो भी अपने हालातों से मजबूर था, तो उस वक्त उसके हाथ में जो भी था उसने वो किया। कई लोगों के मन में ये ख्याल आया होगा कि वो उसे वहां से लेकर क्यों नहीं चला गया, तो इसकी वजह ये है कि Manu को पता था कि वो लेकर चला तो जाएगा, लेकिन वो उसका ख्याल नहीं रख पाएगा, क्योंकि उसके पास पैसे तो थे नहीं, तो उसकी जो जिंदगी है उसे ले जाने से बदल नहीं जाएगी। लेकिन ये बात जरूर कहता है कि जब भी उसे जरूरत पड़ेगी तो वो उसके लिए मौजूद रहेगा। नीरू जब रेनकोट पहनकर गई थी तो उसे वही चिट्ठी मिल गई थी जिसमें Manu की तकलीफों के बारे में सब कुछ लिखा हुआ था। इसका मतलब कि जब वो घर आई तो उसे Manu के बारे में पता था, लेकिन उसे जाहिर होने नहीं दिया और उसके झूठ को सच रहने दिया।
ये कुछ वैसा ही है जैसे आपको माँ आकर कहती है कि मेरे हिस्से का तुम खा लो, मैंने खा लिया है। लेकिन असल बात ये होती है कि माँ ने अपना ही हिस्सा खाने को दिया होता है। और उससे भी बड़ी बात यह है कि आप अच्छे से जानते हैं कि आपकी माँ खुद सेक्रीफाइस करके आपको खिला रही हैं। ये मूवी हमें बताती है कि हमेशा ये नहीं होता कि आखिर में चलकर दो प्यार करने वाले एक हो जाएं, बल्कि जो असल जिंदगी में होता है वही मूवी में दिखाया गया है। कोई मसाला मूवी होती तो दिखा दिया जाता कि Manu Neeru को साथ लेके चला गया और फिर वो खुशी खुशी रहने लगे, लेकिन यहाँ हमें असलियत दिखाई गई और प्रैक्टिकली हर सिचुएशन को दिखाया गया है कि रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता, बल्कि कई चीजों को सोचकर फैसले लेने पड़ते हैं और खुद की मजबूरियों को देखकर आगे चलना पड़ता है। नीरू बातचीत में अपना दुख दर्द बताने की कोशिश भी करती है, लेकिन वो और कोई उम्मीद नहीं चाहती थी क्योंकि अब वो पूरी तरह से हार गई थी और अगर दोबारा से कोई उम्मीद टूटती तो शायद वो पूरी तरह से टूट जाती। इसीलिए वो एक बार भी कोशिश नहीं करती कि अपनी तकलीफ Manu को बताए और वो उसे वहां से ले जाए। फिल्म की एंडिंग ऐसे की गई है कि ऑडियंस के ऊपर ही सब कुछ छोड़ दिया गया है सोचने के लिए कि क्या Manu दोबारा से नीरू के पास गया होगा या नहीं, या वो दोनों मिलेंगे या नहीं, या फिर आगे चलकर क्या कभी वो एक हो पाएंगे या ऐसे ही सब रहेगा। ऐसे ही कई सवाल मूवी देखने के बाद हमारे मन में घूमते रह जाते हैं। मूवी के लास्ट में जब रिक्शा वाला सामान लेकर आया हुआ था तो हमें खिड़की में तेज रोशनी दिखाई पड़ती है, जैसे कि कुछ बहुत तेज जल रहा हो। अगर मोमबत्ती जल रही होती तो इतना तेज तो नहीं जलती। तो पता नहीं क्यों ऐसा मुझे फील होता है कि नीरू ने अपनी जान दे दी थी। उसके पास वजह भी बहुत थी अपनी जिंदगी खत्म करने की, लेकिन उस रोशनी के अलावा कुछ और देखने को नहीं मिलता। तो पूरी तरह से ये मान नहीं सकते कि नीरू ने अपनी जिंदगी खत्म कर ली होगी। यहाँ ये भी सोचने का रह जाता है कि जब नीरू को चद्दर के नीचे से चिट्ठी मिली होगी तो जब उसने पढ़ा होगा तो उसका रिएक्शन क्या रहा होगा। अब एक्टिंग की बात करें तो Ajay Devgn हमेशा से ही एक्टिंग के मामले में अच्छे माने जाते हैं और जिस तरह से उन्होंने Manu के रोल को निभाया है वो ऐसा ही लगता है जैसे हम किसी गांव के पढ़े लिखे लड़के Manu को ही देख रहे हैं। ये फिल्म 2004 की है और उस समय भी हमें Ajay Devgn गुटखा खाते और सिगरेट पीते नजर आते हैं। हो सकता है कि शायद फिल्म को गुटखा की स्पॉन्सरशिप मिली हो तो उन्होंने खाया हो, लेकिन मुझे लगता है कि उनका गुटखा से कुछ ज्यादा ही लगाव है। कई लोग होते हैं कि वो कितने भी बड़े या अमीर हो जाते हैं लेकिन उनकी कुछ आदतें नहीं बदलती। जैसे कि मैंने देखा है कि कुछ लोग सिगरेट पीने से ज्यादा बीड़ी पीना प्रेफर करते हैं। ऐसा नहीं है कि वो सिगरेट अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन उनकी आदत जो है वो उसी पर अटक जाती है। सिगरेट के डिब्बे में और थिएटर में मूवी चलने के पहले ऐसे ऐसे चित्र दिखाए जाते हैं और बताया जाता है कि सिगरेट पीना या गुटखा खाना सेहत के लिए हानिकारक है। तो तब कितने लोग उस चीज को सीरियस लेकर गुटखा खाना और सिगरेट पीना छोड़ देते होंगे। वो भी एक तरह का तो एडवर्टाइजमेंट ही है जो साफ साफ बताता है कि ये सब गलत है, लेकिन उस पर तो कोई ध्यान नहीं देता है। और यहाँ तक कि सिगरेट की पैकेट में भी लिखा होता है, फिर भी लोग खरीदते ही हैं। बात यही है कि इंसान का जो मन करता है वो करता ही है, फिर भले ही उसको कितना समझा लो, और जब गलत करता है तो दूसरों पर ब्लेम करना पहले जानता है।
जो बड़े सुपरस्टार्स होते हैं वो बहुत लोगों के आइडियल होते हैं, बहुत लोग उनको फॉलो करते हैं और अगर ये कुछ रिकमेंड करते हैं तो लोग उन्हें खरीदते भी हैं। तो ये सुपरस्टार्स को समझना चाहिए कि उस चीज का प्रमोट ना करें जो चीज सेहत के लिए सही नहीं है। वैसे तो cold drinks, artificial juice, chips और जितनी भी चीजें पैकेट में आती हैं वो सेहत के लिए अच्छी नहीं होती, लेकिन सभी उनके एड्स देखते हैं और खरीदते हैं, पर ज्यादातर बिल गुटखा वालों पर ही फटता है, जबकि कोल्ड ड्रिंक्स और बाकी आर्टिफिशियल चीजें भी उतनी ही हानिकारक हैं जितना कि गुटखा है। शाहरुख खान को किंग खान कहा जाता है, लेकिन बेच तो गुटखा ही रहे हैं, तो अपनी इज्जत ये खुद ही गिरवाते हैं। हालांकि कई लोग रहे हैं गुटखा प्रमोट करने में, क्योंकि शायद गुटखा प्रमोट करने में कुछ ज्यादा ही पैसा मिलता है जिससे कि वो खुद को रोक नहीं पाते, लेकिन जो रोक ले जाए वो अपने फैंस का दिल जीत लेता है। तो उन्हें खुद डिसाइड करना चाहिए कि पैसा ज्यादा जरूरी है या अपने फैंस का प्यार। नो डाउट कि अजय देवगन, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, ऋतिक रोशन, अमिताभ बच्चन और बाकी जितने भी गुटखा स्पॉन्सर्स हैं उनकी एक्टिंग कमाल की है, लेकिन बस यही सब चीजें हैं जो लोगों को नाराज करती हैं और उनकी फिल्मों पर इसका असर भी देखने को मिलता है। और मैं यहाँ गुटखा या कोई भी नशीला पदार्थ प्रमोट नहीं कर रहा, बल्कि मैं तो यही कहूंगा कि नशा ना करें तो वही सही है, क्योंकि उससे पैसा और शरीर ही बेकार होता है और अगर नशा ज्यादा हो जाए और उसकी लत लग जाए तो घर, परिवार, रिश्ते सब बर्बाद हो जाते हैं। तो कोशिश करिए कि अगर आप नहीं करते हैं तो ना ही करें। और अगर आपको लगता है कि आप कूल लगेंगे जब आप अपने ग्रुप में सिगरेट पियेंगे तो यही आप गलती कर बैठते हैं। या ये भी लोग सोच के पीने लगते हैं कि पीने से स्ट्रेस कम होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, बस आदत लग जाती है और फिर छूटती ही नहीं। इसीलिए कूल बनने और स्ट्रेस कम करने का सोचकर कभी भी नशे ना करें। बाकी आप समझदार हैं, आप खुद अपना अच्छा बुरा जानते ही होंगे। इस फिल्म में जिस तरह से ऐश्वर्या राय बच्चन ने अपनी एक्टिंग का प्रदर्शन किया है वो काफी ज्यादा काबिले तारीफ है और ये उनके करियर की one of the best film मानी जाती है। उनके फेस एक्सप्रेशंस, उनके डायलॉग्स और पल पल बदलते इमोशंस जिस तरह से देखने मिलते हैं उससे समझ आता है कि उन्होंने अपनी एक्टिंग का रस इस फिल्म में पूरी तरह से निचोड़ दिया था। अन्नू कपूर का इस फिल्म में बहुत बड़ा रोल तो नहीं था, लेकिन काफी इंपॉर्टेंट रोल था और जिस तरह से उन्होंने अपने रोल को निभाया है वो एक अपनी अलग तरह की छाप छोड़ जाते हैं। ये मूवी एंटरटेनमेंट लवर्स के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ये उनके लिए है जो सिनेमा लवर्स हैं, जिन्हें वाकई में अच्छी एक्टिंग, अच्छी स्क्रिप्ट, अच्छा स्क्रीन प्ले, अच्छा डायरेक्शन देखना पसंद है। इस मूवी को Rituparno Ghosh ने डायरेक्ट किया है, जो कि बहुत ही जाने माने डायरेक्टर माने जाते थे और उनकी फिल्मों में काफी गहरा मैसेज देखने को मिलता था। जो लोग रियल सिनेमा देखने में रुचि रखते होंगे उन्हें इनके और इनके काम के बारे में जरूर पता होगा। इस मूवी में रेनकोट का भी अहम रोल है। अगर वो ना होता तो नीरू को कभी भी Manu की तकलीफों के बारे में पता चल ही नहीं पाता, तो शायद इसीलिए इस मूवी का नाम रेनकोट रखा गया। वैसे ये film American short story writer O Henry की short story the gift of Magi से इंस्पायर्ड है। इंस्पायर्ड यानी कि किसी चीज को देखना, उससे इंस्पिरेशन लेना और खुद का कुछ बनाना। अगर आपको अजय देवगन और ऐश्वर्या राय बच्चन की रियल एक्टिंग देखनी है तो आप इस फिल्म को देख सकते हैं। और एक अच्छी कहानी जो आपको सोचने पर मजबूर कर दे और दिल को छू जाए, उसके लिए भी इस फिल्म को देखा जा सकता है, जो कि आपको अमेज़न प्राइम पर देखने को मिल जाएगी।
वैसे आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अगर आप Manu की जगह होते तो क्या करते। आपको पता चले कि जिससे आप प्यार करते थे उसकी Neeru जैसी हालत हो गई है, तो क्या आप उसकी मदद करने जाएंगे या अपनी जिंदगी में ही जो चीजें हैं उन्हें संभालना और उनके साथ ही रहना ज्यादा पसंद करेंगे? आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये था एक्सप्लेनेशन Raincoat Movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।
क्यों? तुम्हारे खाने पीने का ख्याल तुम्हारी सेक्रेटरी रख सकती है?
नहीं, वो नॉर्मली मैं दिन में खाता नहीं हूँ। गुटखा खा लेता हूँ ना तो भूख नहीं लगती।